नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK। सिर्फ पाँच मिनट में पूरी बजट समझा दे रहा हूँ कि आप पर क्या गुजरने वाला है। आपकी नौकरी चली गई है, लॉकडाउन में आपका कारोबार बर्बाद है, आप बेरोजगार हैं, युवा हैं, तो आपके लिए इस बजट में कुछ भी नहीं है। और अगर आप S C, S T, O B C, minority हैं तो आपको तो सब्जी, ठेला, पकौड़ा ही लगाना पड़ेगा। सरकार ने एल आई सी को भी चौहत्तर एफ डी आई में उनचास परसेंट भागीदारी थी, मतलब सौ में उनचास रुपए ही विदेशी लगा सकते थे, इक्यावन रुपया भारतीय होता था। अब चौहत्तर परसेंट एफ डी आई कर दिया गया है, मतलब एल आई सी को भी कोई भी विदेशी आदमी खरीद सकता है। ये राष्ट्रवादी सरकार की हालत है। जो सरकार राष्ट्रवादी है वो विदेशी पैसा लाना चाह रही है। आपको एक मतलब लाल किला जिसने गिरवी रख दिया, अब एल आई सी जिसने चौहत्तर परसेंट बेचने की तैयारी है, रेल एल आई सी दोनों को प्राइवेट किया जा रहा है। मतलब इसका असर क्या होगा? आरक्षण खत्म हो जाएगा, S C, S T, O B C, minority को बाबा जी का ठुल्लू मिलेगा। और उनको भी जो लोग सरकारी नौकरी चाहते हैं, अब ऐसा तो है नहीं कि खाली आदिवासी दलित पिछड़ों को नौकरी मिलता है, जनरल कैटेगरी के भी जो गरीब लोग हैं ना, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाला, अब साहब नौकरी तो आपको भी नहीं मिलेगी। बस आपको एक फायदा मिलेगा कि जाति के आधार पर थोड़ी बहुत सहूलियत मिल जाएगी। तो ये देख लीजिए बजट 2021-22 और बड़ी घोषणाएँ। रेलवे और मिलिट्री एरिया की खाली पड़ी जमीनें, बीमार बंद पड़े सरकारी उद्यमों की जमीनें बेचेगी सरकार। जमीन पर नजर है साहब। इन जमीनों को अतीत में अंग्रेजों ने किसानों को बिना कोई मुआवजा दिए लगभग तीन कर हासिल किया था। आज़ादी के बाद वाले उपक्रमों में औना पौना मुआवजा दिया गया था। आगे देखिए, इस फोटो को देखकर यही लग रहा है कि कोरोना एक अंतर्राष्ट्रीय साजिश है। सोचिए, बजट के समय किसी भी सरकारी मंत्री, वित्त मंत्री हैं, वित्त राज्य मंत्री हैं, सारे अधिकारी, किसी ने मास्क नहीं पहना है। तो क्या कोरोना सिर्फ डराने के लिए है, गरीबों के लिए है? ये दिखाऊँगा। तो सोचिए कितनी बड़ी इस देश से साजिश है। अब आगे सोचिए, अपनी सभ्यता विचारधारा के प्रति दुष्ट बेईमान लोगों से भरे वर्ग ओबीसी यानी दलित एससी एसटी द्वारा चुनी गई संघ की सरकार भारत सरकार के बाकी बचे कंपनियों को 2021-20 में बेचकर बारह हजार चार सौ करोड़, बारह लाख चार हजार करोड़ रुपए जुटाएगी। बिकने वाली कंपनियों में एलआईसी है, गेल भी है, भेल भी है, सेल भी। इसके जिम्मेदार केवल आरक्षण खोर है। तो ये, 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 ये जो कंपनियाँ बेची जा रही है उसको मैं बता रहा था आपको, और अब आप लोग मजे लीजिए। और आप रेल और एयरपोर्ट का निजीकरण होगा, पहले से ही बेचा जा रहा है। तो एलआईसी में चौहत्तर परसेंट तक विदे-, विदेशी निवेश होगा, मतलब सब कुछ खत्म हो गया। ये है आपके देश की बजट। बाकी आप लोग बहुत समझदार हैं, समझते रहिए।
और SOCIAL MEDIA ही BAHUJAN MEDIA है जो मैं आपको बार बार कहता हूँ। तो बताइए राष्ट्रवादी सरकार से आप लोग खुश हैं कि नहीं? रेल बेच दिया गया, सिर्फ एसी में सफ़र करना होगा, सेल, गेल, भेल, एलआईसी सब बेचा जा रहा है। ये कैसा राष्ट्रवादी सरकार है? लेकिन आप सवाल नहीं पूछ सकते हैं क्योंकि मीडिया जो है उसको मोटा रकम दिया जा रहा है और जो लोग मीडिया में बैठे हुए हैं वो सरकार के साथ हैं। इसलिए मैं कह रहा हूँ BJP RSS का सरकार का दो दो कार्यकर्ता आपके घर में, एक टीवी और एक मीडिया, आप उससे पार नहीं पा सकते। अखबार, लेकिन वही अखबार जो है वो सरकार के साथ है, वही टेलीविज़न सरकार के साथ है। तो अब आप जश्न मनाइए कि जो राष्ट्रवाद के नाम पर सारी सरकारी कंपनियों को बेचा जा रहा है। अगर लगता है कि आपको राष्ट्रवाद लगता है तो फिर आप खुश रहिए अपने राष्ट्रवाद में। और ये विदेशी भी खरीद सकता है, एफडीआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बोलते हैं इसको। आप लोग क्या कहेंगे? बस बजट का यही है। कुछ और बजट की बातें सुन लीजिए, आपको सुनकर हंसी आएगी और हंसना भी मना है इस देश में। दिखाऊंगा, ये देखिए, 75 साल के ऊपर बुजुर्गों पर टैक्स नहीं देना होगा। 75 साल के जो बुजुर्ग हो जाएंगे उनको टैक्स नहीं देना होगा। यह मरनो अंठावन साल में रिटायरमेंट पर 75% छूट। अगर अंठावन साल में रिटायरमेंट हो जाए तो 75% छूट मिलेगी। अब बताइए, अब तो आप लोग खुश हैं ना? ये है आपके बजट की हालत। तो सारी कंपनियों को बेचने का ऐलान कर दिया गया है। पैसा कहाँ जा रहा है यही नहीं समझ में आ रहा है। और कुछ मोटा-मोटा बता दे सरकार ने क्या इंतजाम किया है। जहाँ-जहाँ चुनाव है, जहाँ-जहाँ चुनाव है वहाँ-वहाँ के लिए घोषणाएं की गई है। मैं एक बार बता दूं, पश्चिम बंगाल में एक, ये देखिए, बीमा क्षेत्र में एफडीआई सीमा 49% से बढ़ाकर 74% की गई। तो आप समझ सकते हैं कि क्या, क्या, क्या स्थिति है। और, और, और मैं कुछ बता रहा हूं जो आपको समझना चाहिए। आ, सोचिए आपकी जो इस तरह से लॉकडाउन में जो पैसे की घोषणा की गई थी वो कहाँ गई। ये देखिए, आ, पुराने वाहनों को चरणबद्ध तरीके से हटाने के लिए स्वैच्छिक वाहन स्क्रैपिंग नीति की घोषणा। निजी वाहनों के लिए 20 साल बाद फिटनेस परीक्षण परमा। तो देखिए, कार सरकार इतना करोड़ रुपए की पूंजी के साथ वित्त विकास वित्त मंत्री ने कहा ये, ये सरकार रेलवे मालगाड़ियों के लिए अलग से बनाए गए विशेष गलियारों की बाजार को बाजार पर चढ़ाएगी। मतलब रेलवे ट्रैक भी बेचा जाएगा। GAIL India limited, Indian Oil Corporation और एचपीसीएल की 20 पाइपलाइनों को बाजार पर चढ़ाया जाएगा, मतलब बेचा जाएगा। ये पत्रकार कितना बेईमान है, इसको निजीकरण किया जाएगा, बेचा जाएगा को लिख रहा है बाजार पर चढ़ाया जाएगा। सोचिए एक एक शब्द किस तरह से है।
तो जो बेचा जा रहा है मैं वही वही बता रहा हूँ कि किस तरह से बेचा जाएगा आपको, और आप बस देखते रहिए। बिजली उपभोक्ताओं को एक से अधिक वितरण कंपनियों में से किसी को चुनने का विकल्प देने के लिए रूपरेखा तैयार की जाएगी। हैं, ये बहुत अच्छा है। और, और कुछ बता रहा हूँ आपको कि आ, मुफ्त रसोई गैस सिलेंडर उपलब्ध कराने की योजना उज्ज्वला के तहत एक करोड़ और लाभार्थियों को जोड़ा जाएगा। <laughs> सात सौ रुपये आपसे लिए जा रहे हैं। तो ये सरकार जो है ना, इसी तरह से आपको बेवकूफ़ बना रही है और आप लोग बनते रहिए। तो ये ये वो तमाम बड़ी खबरें थी, लेकिन सबसे बड़ी खबर यही है कि निजीकरण के रास्ते खोल दिए गए हैं और सारी कंपनियों को बेचा जा रहा है। एलआईसी को बेचा जा रहा है और आपको समझना पड़ेगा कि चीज़ें चल क्या रही है। तो राष्ट्रवादी कंपनी सरकार जो है, सदन में जैसी ही वित्त मंत्री ने कहा कि ये किसानों के लिए बजट है तो हंगामा होने लगा। तो निर्मला सीतारमन जी हैं, आप इसको कुछ नहीं कह सकती। और बड़ी खबर यही है कि सारी सरकारी कंपनियों को बेच दिया गया है और अब एलआईसी की बारी थी। एलआईसी भी अब चौहत्तर परसेंट साझेदारी के साथ कोई भी आदमी खरीद सकता है, अंबानी खरीद ले या अडानी खरीद ले। तो यह है राष्ट्रवादी सरकार जो रेल, एयरपोर्ट, एलआईसी समेत तमाम बड़ी कंपनियों को बेच रही है निजी हाथों में, और जो सरकारी जमीन है उसको भी बेचा जा रहा है। आप राष्ट्रवादी सरकार से खुश हैं, नाराज हैं, बजट से नाराज हैं, अपनी प्रतिक्रिया जोड़ दीजिए। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।